आज बनाते हैं पंजाबी एस्टाइल राजमा इसमें आपको नहीं कटिंग चॉपिंग करने के जरूरत है फिर भी यह राजमा बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनकर त्यार होंगे एकदम कम महनत में खटी स्पाइसी चरपटी यह राजमा बनकर त्यार होंगे कोई भी हम लोग बनाते हैं तो उसमें बहुत ही ज्यादा टाइम लग जाता है कटिंग और चॉपिंग करने में तो आज सिर्फ प्रेसर कोकर का इस्तमाल करेंगे और बहुत ही टेस्टी राजमा घर में बनकर त्यार हो जाएंगे तो अगर आपको यह रेस्पी पसंद है तो ज्यादा से ज्यादा इसे सेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए तो चलिए फ्रेंड्स फटा फट स तरमाटर थे जिसको हमने बस दो टुग्रों में काट लिया है और इसके साथ हमने दो इंच द्रग को घिस लिया है और दो हरी मिर्चमने लिए हैं तो सब्सक्राइब करते होंगे तब यहां पर आधा चमत साबू जीरा एक दालचीनी का टुकड़ा एक बड़ी इलाइची दो छोटी इलाइची दो लवंग और एक तेजपता को हमने यहां पर डाल दिया है अब इसे कुछ सेकेंड के लिए पका लेंगे जिससे इनका कच्चापन निकल जाए और अब यहां पर डालेंगे प्याज प्याज को हमें ज्यादा पकाना नहीं बस एक से देर मिनट के ल और थोड़ा से यहां पर डाल देते हैं स्पाइसी वाली लाल मिर्च का पॉडर अब इसे भी प्याज के साथ अच्छे से एक बड़ मिक्स कर लेंगे और इन मसालों को डालते समय गैस का फ्लेम लो कर दे नहीं तो मसाले बहुत ही जल्दी जलने लगते हैं तो अब यहां चिलि फी लासनकी कलिया और इसके साथ यहां पर दैता अधरक को वी और थोड़ा से यहां पर मैं धनिया का डंठल ड मुझा नमक लिए और ऐन सबको अच्छे से मिलानी के बाद ऑद यहां पर डाल लेगाए तो यहां पर डाल देते हैं टामाटर तमांटर के सब दाल देत पानी ना डाले अब pressure cooker का धकन बंद करके इसे medium to high flame पे दो सीटी आने तक cook करेंगे तो यहाँ पे दो सीटी लग गई है और देखे टमाटर बहुत ही अच्छे से soft हो गए हैं और टमाटर के साथ ही सभी चीजे भी अच्छे से soft हो गए हैं मैं आपको दिखाती हूं तो अब य इसका काम बिल्कुल भी नहीं है यह अपना flavor oil में छोड़ दिये हैं जब यह खाने के time मिलेंगे तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं अब इसे अच्छे से mask करेंगे और यहाँ पे gas का flame हाई कर देंगे और high flame पे इसे अच्छे से भूनेंगे अगर आप स्टार्ट के लिए सोग कर दिया था आप चाहें तो 7-8 घंटे के लिए भी इसे भीगो कर छोड़ सकते हैं देखें यह बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं तो अब यहाँ पे डाल देते हैं राजमा राजमा को उबालना नहीं है बस इसे सोग करके इसमें add कर दें अब राजमा को अ सलाव पौडर और एक चमच का सूरी मेथी को हमने तवे पे गरम कर लिया है बिल्कुल थोड़ा सा हमने यहाँ पे ब्लैक पेपर भी लिये हैं अब इन सब को डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो राजमा को हमने पहले से बॉयल नहीं किया है इसलिए अब यहाँ पे राजमा बनकर त्यार हो गया है तो अब यहाँ पे डाल देते हैं खूब सारा धनिया पत्ता आपको समझ में आ रहे होंगे राजमा कितना बढ़िया बनकर त्यार हुआ है और इसका athiness भी कितना perfect है तो मैं आपको यहाँ पे राजमा टच करके दिखाती हूं देखे यह कि से मैस हो जा रहे हैं यह हमारा बहुत ही ज्यादा चैट पटा राजमा बनकर त्यार हो गया है तो चलिए इसे जीरा राइस के साथ सर्व करते हैं तो आपको फ्रेंड्स यह रेस्पी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा और इस रेस्पी को आप कहां से देखन किया है तो एक बार जरूर ट्राइक कीजिए इसका टेस्ट आपको बहुत पसंद आएंगे और अभी तक आपने फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे हमारे वीडियो के सारी न